एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के किस्से आजकल बहुत सुनाई देते हैं। हर जगह ऐसी ही बातें होती रहती हैं। कई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर का तो इतना बड़ा परिणाम होता है कि लोगों की ज़िंदगी तक तबाह हो जाती है। लेकिन इसके बावजूद भी ये कोई नहीं सोचता कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चलाते क्यों हैं। तो चलिए हम बताते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चलाने के क्या कारण होते हैं। शारीरिक असंतुष्टि। कई बार ऐसा होता है कि कई लोग अपनी सेक्सुअल लाइफ से खुश नहीं होते। ऐसे में जब उन्हें बाहर से शारीरिक संतुष्टि मिलती है तो वह एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चलाने लगते हैं और ऐसे में वह अपने पार्टनर को चीट तो करते हैं, साथ ही उनका रिश्ता और ज़िंदगी भी खतरे में पड़ जाती है, क्योंकि अक्सर ऐसे मामले मर्डर या जेल में जाकर ही खत्म होते हैं। अर्ली मैरिज यानी कि कम उम्र में शादी हो जाना। इससे होता यह है कि हमारे दिमाग में ये ख्याल आता है कि हमने अपनी लाइफ में मज़े नहीं किए, ना ही डेटिंग की है, ना ही घूमे फिरे हैं और ना ही रिलेशनशिप में रहे हैं। और जब आप तीस साल के होते हैं तो आपके दिमाग में यही सारी चीज़ें घूमती रहती हैं। फिर आप इन सब चीज़ों की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। फिर आप सोचते हैं कि यार रिलेशनशिप तो होना चाहिए। जब आपके दिमाग में ये सारी बातें आती हैं तब आप ये सारी चीज़ें एक्सपीरियंस के लिए एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर रखने के लिए तैयार हो जाते हैं, जो कि पूरी तरीके से गलत है, जिससे शादीशुदा ज़िंदगी भी तबाह हो जाती है। फोर्स मैरिज। कई बार ऐसा होता है कि गलत रीज़न या गलत आदमी से शादी हो जाती है। समाज और परिवार का दबाव लोगों को इतना जकड़ लेता है कि दबाव के चलते लोग बिना सोचे समझे शादी कर लेते हैं और शादी के बाद अगर उनका पार्टनर सही नहीं होता तो फिर शादी के बाद उनका रिश्ता ठीक से नहीं चल पाता। तो ऐसे में वह लोग नए लोगों से तालमेल बनाने की कोशिश करते हैं और जब उन्हें अपने पार्टनर से भी अच्छा कोई साथी मिल जाता है तो उनकी दोस्ती अफेयर में बदल जाती है और शुरू होता है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर। एक्साइटमेंट की कमी। कई बार ऐसा होता है कि एक पार्टनर दूसरे पार्टनर के स्वभाव से खुश नहीं रहता। ऐसे में उनकी एक्साइटमेंट और मौज मस्ती खत्म हो जाती है और इसीलिए अपने एक्साइटमेंट को पाने के लिए वह एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर रखने लग जाते हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर रखने की यही कारण होते हैं या फिर कोई और कारण भी है? अगर कोई और कारण है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसी तरह की रोमांचक और रहस्यमय जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।